Hello friends, welcome to Teachers Maker. मैं उजाला सिंह लेकर आई हूँ आपके लिए CTET और KVS के कुछ most important previous year questions. चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, विकासात्मक परिवर्तन किसका परिणाम है? Developmental changes are result of. तो मैंने पहले ही बताया कि जो भी डेवलपमेंट में डेवलपमेंट होता है हमारे अंदर, जो भी चेंजेस होते हैं वो किसका परिणाम होता है, किसका रिजल्ट होता है। तो ये बात सबको पता है कि development equals to product of heredity and environment. जो भी हमारा डेवलपमेंट होता है वो किसका प्रोडक्ट होता है? हेरिडिटी यानी कि अनुवांशिकता और एनवायरनमेंट, अनुवांशिक और पर्यावरण, ये दोनों चीज़ों का गुणनफल होता है। ये जो हमारा डेवलपमेंट होता है ये इन दोनों चीज़ों का बराबर का रोल होता है हमारे डेवलपमेंट में। तो हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ए, अनुवांशिक और पर्यावरणीय परिस्थितियों का अनूठा संयोजन, ये हमारा आंसर बिल्कुल सही है। और भी ऑप्शंस हम देख लेते हैं। किसी व्यक्ति का केवल अनुवांशिक ढांचा, कभी भी डेवलपमेंट जो होता है वो सिर्फ अनुवांशिक यानी कि सिर्फ हेरिडिटी से रिलेटेड नहीं होता है। डेवलपमेंट हमेशा हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं डेवलपमेंट में। तो जो भी हमारा डेवलपमेंट होता है वो सिर्फ हेरिडिटी की वजह से नहीं होता है। केवल सामाजिक सांस्कृतिक कारक, ना ही सिर्फ सोशियो कल्चर यानी कि जो हमारा एनवायरनमेंट है उसके कारण होता है। Neither heredity nor environment factors. और ये भी गलत है कि ना ही ना तो वंशानुगत और ना ही पर्यावरणीय कारण। तो जो डेवलपमेंट होता है वो किसका प्रोडक्ट होता है? अनुवांशिकता यानी कि हेरिडिटी, जेनेटिक एंड एनवायरनमेंट। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? राइट होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेकंड। दो वर्ष से छह वर्ष की अवधि को क्या कहा जाता है? हमें बताना है the period of two period from two years to six years is referred to as. दो से छः साल के अवधि को हम क्या कहते हैं? इन्फेंसी कहते हैं, अर्ली चाइल्डहुड, मिडिल चाइल्डहुड या एडोलेसेंस। तो जो दो से दो से छः वर्ष की आयु जो हमारी होती है उसको हम अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं। ठीक है। इन्फेंसी कब से कब तक होती है? जीरो से टू इयर्स। जब बच्चा जीरो से मीन्स कि जब जन्म लेता है तब से और दो साल तक के बीच में रहता है तो उसे हम कहते हैं वो इन्फेंसी पीरियड में। मिडिल चाइल्डहुड किसे कहते हैं? सिक्स से ट्वेल्व ईयर्स, छः से बारह साल के बीच में जब हम होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? मिडिल चाइल्डहुड कहते हैं। एंड एडोलेसेंस कब होता है?
थर्टीन टू सेवनटीन ईयर्स के जब बच्चे होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, एडोलेसेंस कहते हैं। एंड अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड क्या होता है, दो से छः साल, दो से पाँच या दो से छः साल हम मानते हैं अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड। हमारा नेक्स्ट, चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत में बुद्धि वाले व्यक्ति वनस्पतियों और जीवों की विभिन्न प्रजातियों की सुंदरता को पहचान सकते हैं और जान सकते हैं। हमें ये बताना है कि हावर्ड गार्डनर ने इंटेलिजेंस की थ्योरी दी है, तो उसके अकॉर्डिंग जो जो भी बच्चे species of flora and fauna यानी कि वनस्पतियों और जीवों की विभिन्न प्रजातियों की सुंदरता के बारे में जान सकते हैं, बता सकते हैं, तो वो उनका इंटेलिजेंस कौन सा, इसमें से कौन सा इंटेलिजेंस होता है उनका। तो हम ऐसे भी देख के बता सकते हैं कि ये किससे रिलेटेड है, नेचर से। जो भी वनस्पति जीव ये सब किससे रिलेटेड है, नेचर से रिलेटेड है। तो ये क्या होगा, प्रकृतिवाद इसका आंसर होगा। जो भी स्पेशल होता है, स्पेशल इंटेलिजेंस जो होता है वो रिलेटेड टू स्पेशल इंटेलिजेंस जो होता है वो रिलेटेड टू शेप्स होता है। शेप मीन्स जो भी आर्किटेक्ट होते हैं, जो भी मूर्तिकार जो मूर्ति बनाते हैं या फिर घर बनाते हैं, तो वो उनका इंटेलिजेंस क्या होता है, स्पेशल इंटेलिजेंस होता है। म्यूजिकल रिलेटेड टू म्यूजिक्स हो जाएगा, मीन्स कि सिंगर्स को, सिंगर्स के पास ये इंटेलिजेंस होती है। एंड इंटरपर्सनल, इंटरपर्सनल मीन्स कि uh, दो लोगों के बीच में जो संवाद होता है, जैसे कि टीचर और स्टूडेंट के बीच में इंटरपर्सनल रिलेशनशिप होता है, जैसे कि टीचर्स हमें गाइड कर सकते हैं, सजेस्ट कर सकते हैं, तो ये इंटरपर्सनल होता है, तो ये इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस होता है। हमारा आंसर क्या होगा, आंसर नंबर बी नेचुरलिस्टिक। जो भी रिलेटेड टू नेचर या फिर फौना फ्लोरा, ये होता है ना, फ्लोरा फौना वनस्पति और जीवों से, इसमें यही पूछा गया कि वनस्पति और जीवों से संबंधित अगर कोई बच्चा बता रहा है कुछ, तो वो किस बुद्धि के, किस इंटेलिजेंस के अंदर आता है, तो नेचुरलिस्टिक इसका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी दिव्यांगता सामाजिक संचार में चुनौतियों का कारक बनती है? हमें ये बताना है which of the following disability cause challenges in social communication. ऐसी डिसेबिलिटी बतानी है जो सोशल कम्युनिकेशन में हमारी बाधा बनती है, हम सोशली इंटरेक्ट नहीं कर पाते हैं लोगों से या फिर अच्छे से बात नहीं कर पाते हैं लोगों से। तो मैंने पहले ही बताया है जो डिसकैलकुलिया होता है ये डिसेबिलिटी होती है कौन सी, बच्चा इसमें कैलकुलेशंस अच्छे से नहीं कर सकता है, तो ये रिलेटेड टू कैलकुलेशन होता है। मैथ्स के जो सम्स होते हैं वो अच्छे से नहीं कर सकता है वो। डिसग्राफिया होता है रिटर्न मीन्स की राइटिंग डिसेबिलिटी होती है ये।
एंड जो लोकोमोटर होता है, ये स्किल्स जो हमारे मोटर स्किल्स होते हैं, जैसे कि फाइन मोटर, ग्रॉस मोटर, इनसे रिलेटेड होता है। जैसे कि शूज लेसेस बांधने में, फुटबॉल को किक मारने में, बैट बॉल खेलते वक्त वो बैट बॉल से नहीं लग सकता है, तो इससे रिलेटेड होता है। उसका जो माइंड होता है वो और उसके एक्शंस मैच नहीं कर पाते हैं, वो कोई भी काम अच्छे से बैलेंस बना के नहीं कर सकता है, तो उसे हम लोकोमोटर डिसेबिलिटी कहते हैं। तो ये जो सामाजिक चुनौतियाँ होती हैं, सामाजिक संचार में चुनौतियाँ जो होती हैं, मीन्स कि बच्चा इंटरेक्ट नहीं कर पाता है सोसाइटी से, लोगों से बातचीत नहीं कर, कर पाता है, मिलजुल नहीं पाता है, अकेले रहना ज़्यादा पसंद करता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, ऑटिज्म कहते हैं। आत्मकेंद्रित, वो स्वयं के साथ ही मतलब अकेले रहना ज़्यादा पसंद करता है, तो वो कौन सी डिसेबिलिटी होती है, ऑटिज्म कहा जाता है उसे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन सा सुविधाहीन और वंचित समूह के शिक्षार्थियों को शामिल करने में मदद करता है? Which of the following helps in inclusion of learners from disadvantaged and deprived group? हमें इसमें ये बताना है कि ऐसा इस ऑप्शंस में से हमें चूज करना है कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें हम जो भी वंचित समूह के बच्चे हैं, जैसे कि डिप्राइव्ड होते हैं, जैसे कि उनको समाज के द्वारा थोड़ी हीन भावना से देखी जाती है, तो उन लोगों को हम अपने अंदर समाहित करें। इंक्लूसिव एजुकेशन दरअसल इसमें पूछा गया है। तो इसमें हमें क्या देखना है, गैर प्रासंगिक पाठ्यक्रम। हमें ये बताना है कि वंचित समूह के जो बच्चे हैं उनको हम आ, कैसे अपने अंदर, मतलब इंक्लूजन, इंक्लूजन मीन्स हम कैसे उसको अपने अंदर समावेशित कर सकते हैं, अपने स्कूल में समावेशित कर सकते हैं। हम यहाँ स्टूडेंट्स और स्कूल्स के बारे में ही पढ़ते हैं, हमें यही बताना है कि कैसे हम उसको इंक्लूसिव एजुकेशन दरअसल इसमें पूछा गया है। तो इंक्लूसिव एजुकेशन जो होता है वो विविधता को महत्व देता है, चाहे हम किसी भी, इसका मतलब मैंने पहले ही बताया कि इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब होता है एजुकेशन फॉर ऑल, चाहे वो किसी भी सोसाइटी से हो, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से हो, हमें उसे अपने स्कूल में उसके अकॉर्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर्स प्रोवाइड करवानी है। तो इसका बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, विविधता को महत्व देना। जो इंक्लूसिव एजुकेशन होता है वो क्या करता है, हमारे विविधता को मीन्स की डाइवर्सिटीज़ को, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से हो, चाहे वो किसी भी सोसाइटी से हो, चाहे वो किसी भी फैमिली से हो, सबको महत्व देता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसके सिद्धांत में भाषा बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? तो मैंने पहले भी बताया है और ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं बार बार। जो लेओ वाइगोत्स्की हैं, इनका कहना ये है कि जो हमारी भाषा है वो हमारे कॉग्निशन से इंटर रिलेटेड है, मीन्स कि कॉग्निशन और भाषा एक दूसरे पे डिपेंडेंट है।
पहले भाषा सीखता है बच्चा, तब उसका मानसिक विकास होता है। तो जो इन्होंने मानसिक विकास पे या फिर भाषा पे बहुत ही ज़्यादा, भाषा पे इन्होंने बहुत ही ज़्यादा जोर दिया था, भाषा के बारे में इन्होंने बहुत ज़्यादा थ्योरीज दी हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा लेव वाइगोत्स्की का कहना है कि भाषा बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जो भाषा होता है वो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में, मानसिक विकास इसको कहते हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट को, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे किस प्रकार सीखते हैं? तो इसके पहले क्वेश्चन में ही मैंने बताया कि वाइगोत्स्की ने भाषा पे बहुत ही ज़्यादा जोर दिया। भाषा और कॉग्निटिव डेवलपमेंट, उनका कहना ये है कि भाषा और कॉग्निटिव डेवलपमेंट एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है, इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे पे। तो हमें बताना वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे किस प्रकार सीखते हैं? प्रतियोगिता के द्वारा, साथियों के साथ बातचीत करके, पुरस्कार के लिए प्रयास और दंड से बचकर, उद्दीपन प्रतिक्रिया अनुबंधन करके। तो अगर उन्होंने भाषा पे जोर दिया है तो इसका मतलब कि भाषा में इसके हम एक दूसरे से इंटरेक्ट कर पाए, एक दूसरे से इंटरेक्ट कर पाए, एक दूसरे से बात कर पाए अच्छे से। तो इसका बेस्ट ऑप्शन क्या होगा? इंटरेक्शन विद पीयर्स। जब वो अपने साथी समाज से इंटरेक्ट करेगा, बातचीत करेगा, तभी उसका भा, जो भाषाई विकास है वो अच्छे से होगा और उससे उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट अच्छे से होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, प्रारंभिक कक्षाओं में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण बेहतर है? जो भी हम in early grades, early stage में जो भी हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो उसमें क्या ज़्यादा हेल्पफुल होता है, किस आ, किस मेथड से हम पढ़ाएं कि बच्चे अच्छे से उस चीज़ को सीख सकें? बिना समझे नकल करना, करके सीखना, निष्क्रिय रूप से तुलना, रटकर याद करना। रोट मेमोरी तो हम किसी भी लेवल पे इसको प्रमोट नहीं करते हैं। रोट लर्निंग जो होती है, रोट रोट मेमोराइजेशन जो होता है, रट कर याद करना जो होता है, इसे हम किसी भी लेवल पे, चाहे वो हायर लेवल हो, चाहे वो अर्ली स्टेज हो, उसमें भी हम रोट मेमोराइजेशन को प्रमोट नहीं करते हैं। पैसिव लिसनिंग, ये भी हम प्रमोट नहीं करते हैं। जब बच्चा एक्टिव ही नहीं रहेगा, पैसिव होकर चुपचाप बैठ के वो सुन रहा है और कुछ भी इंटरेक्ट नहीं कर रहा है टीचर से या फिर कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर रहा है क्लास में, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। बिना समझे नकल करना, नकल करके तो वैसे ही गलत चीज़ होती है नकल करना, तो ये आंसर भी गलत हो जाएगा। जो भी हम प्रारंभिक स्टेज में बच्चों को सिखाते हैं वो लर्निंग बाय डूइंग सबसे बेस्ट मेथड होता है किसी भी बच्चे को कुछ भी सिखाने का। हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, लर्निंग बाय डूइंग।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई दिव्यांगता और संबंधित छात्रों के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युगम, युग्म है? Which of the following is the correctly matched pair. इसमें ये बताना है कि ये डिसेबिलिटी दी हुई है और वो डिसेबिलिटी क्या होती है, ये किससे रिलेटेड है, ये दिया हुआ है। हमें करेक्टली मैच बताना है कौन सा करेक्टली मैच है। विजुअल एम्पायरमेंट मीन्स कि जो दृश्य हानि होती है, जैसे कि अब इससे हमें ये पढ़ के ही पता चल रहा है कि विजुअल, विजुअल मीन्स हमारे रिलेटेड टू आइज, हमारे अगर आइज में प्रॉब्लम है तो इसका मतलब क्या होता है, आइज में हमारी प्रॉब्लम होना, प्रोवाइडिंग पिक्चर बुक्स, ये गलत हो गया। इसमें क्या है, डिसेबिलिटी ऑफ आइज है, हमारे हमारे आइज में कुछ प्रॉब्लम्स है। हियरिंग एम्पायरमेंट, हियरिंग मीन्स सुनने से संबंधित, यानी कि हमारे कानों में प्रॉब्लम है तो गिविंग ऑडियो टिप्स, ये तो उसके अगर हमारे कानों में प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम का नाम लिखा होना चाहिए ना यहाँ, तो ये गलत है। डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, रीडिंग डिसेबिलिटी है एक, ये भी गलत है। डिसकैलकुलिया, प्रोविजन ऑफ कैलकुलेटर्स, ये बिल्कुल सही है। डिसकैलकुलिया जो होता है वो रिलेटेड टू कैलकुलेशंस होता है, तो जिसमें कैलकुलेशन करने में हमें दिक्कत होती है, बच्चों को दिक्कत होती है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए सब एकदम सही होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, बच्चों में भ्रांतियां होना, मिसकॉन्सेप्शन अमंग चिल्ड्रन आर असामान्य, अप्रारूपिक, प्राकृतिक और दुर्लभ। बच्चों में अगर कुछ मिसकॉन्सेप्शंस हो रहे हैं तो ये बिल्कुल ही प्राकृतिक है, बिल्कुल ही नेचुरल चीज़ है मिसकॉन्सेप्शन का होना। ये टीचर्स की ड्यूटी है कि जो टीचर है वो उस मिसकॉन्सेप्शन को आइडेंटिफाई करे, पहचाने कि बच्चा क्या मिसकॉन्सेप्शन कर रहा है, क्या भ्रांतियाँ पैदा हो रही है उसकी मन में, और आइडेंटिफाई करके उसको दूर करे। तो ये जो भी मिसकॉन्सेप्शंस बच्चे में होता है वो बिल्कुल ही नेचुरल होता है। बच्चों में मिसकॉन्सेप्शंस का होना बिल्कुल नेचुरल है और ये टीचर्स की ड्यूटी है कि वो मिसकॉन्सेप्शंस को टीचर्स पहचाने, आइडेंटिफाई करें और उस मिसकॉन्सेप्शन को दूर करें बच्चों से। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विकास का सिद्धांत बताता है कि गामक कौशलों का विकास शरीर के मध्य से आरंभ होकर शरीर के सिरों की ओर बढ़ता है। Proceeds towards the extremities, start from center of the body. जो भी डेवलपमेंट होता है वो हमारे बॉडी के सेंटर से स्टार्ट होके और एक्सट्रीमिटीज मीन्स कि हमारे मैं इसका एग्जाम्पल देती हूँ आपको। जब भी बच्चा बड़ा होता है, जब भी बच्चा ग्रो करता है, डेवलप करता है बच्चा, तो सबसे पहले उसका हार्ट या हार्ट विकसित होता है, डेवलप करता है, फिर उसके चेस्ट डेवलप करते हैं, फिर उसके शोल्डर्स डेवलप करते हैं। बच्चा अगर अगर बच्चों में ताकत आना स्टार्ट होता है, वो उसको हैंडल कर पाता है, तो पहले वो शोल्डर्स पहले वो शोल्डर्स को अपने हैंडल कर पाता है, फिर उसके आर्म्स जो ये होते हैं ये डेवलप होते हैं, फिर उसके ये पाम्स डेवलप होते हैं, फिर उसको फिंगर पे कंट्रोल आता है। तो धीरे धीरे जो भी हमारा डेवलपमेंट होता है वो सेंटर से लेके और पेरिफेरी तक, मीन्स कि सेंटर से बीच से लेके उसके बाद बाहर की ओर डेवलपमेंट होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम प्रॉक्सिमोडिस्टल कहते हैं। तो इसमें यही पूछा गया है कि सेंटर से लेके एक्सट्रीमिटीज़ तक, सेंटर से एक्सट्रीमिटीज़ तक जो डेवलपमेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम प्रॉक्सिमोडिस्टल अधोगामी कहते हैं। इसमें एक वर्ड और है सिफेलोकॉडल। सिफेलोकॉडल वो होता है जो development from head to toe होता है। बच्चा, इसका एग्जाम्पल हम समझते हैं। बच्चा जब छोटा रहता है तो पहले वो अपने हेड को संभालना सीखता है, पहले उसका सिर स्थिर होता है, उसके बाद उसके जो बॉडी पार्ट्स, बाकी के बॉडी पार्ट्स होते हैं वो वो बैठना सीखता है, उसके बाद वो खड़ा होना सीखता है, उसके बाद वो चलना सीखता है। तो जो भी डेवलपमेंट होता है वो फ्रॉम हेड टू टो होता है, सिर से लेके पाँव तक होता है। पहले सिर डेवलप होता है, फिर उसके बाकी के बॉडी पार्ट्स डेवलप होते हैं, बैक डेवलप होता है, उसके बाद वो उस पर कंट्रोल पाना, ऐसे पहले सिर पे कंट्रोल पाता है, फिर अपने बैक पे, शोल्डर्स पे, इन सब पे कंट्रोल पाता है, उसके बाद जाके सबसे लास्ट में अपने लेग्स पे या फुट पे खड़ा हो पाता है और कंट्रोल पाता है। तो ये जो डेवलपमेंट होता है वो हेड टू टो होता है, सिर से पाँव होता है, तो इसे हम सिफेलोकॉडल कहते हैं। और जो सेंटर से पेरिफेरी तक होता है उसे हम प्रॉक्सिमोडिस्टल कहते हैं। तो हमारा राइट ऑप्शन क्या होगा? प्रॉक्सिमोडिस्टल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक पद्धतियां शिक्षण अधिगम प्रतिक्रिया प्रक्रिया में सकारात्मक योगदान नहीं देती हैं? हमें ये बताना है कि इसमें से कौन सा आ, कुछ पेडागॉजिकल प्रैक्टिसेस दिए हुए हैं जो कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में अपना कंट्रीब्यूशन नहीं देते हैं। आवश्यकता के अनुसार पाठ्यक्रम अनुकूलन, ये बिल्कुल सही है। कभी भी हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो जैसा भी आ, जैसे भी ज़रूरत हो उसके अनुसार हमारा पाठ्यक्रम चेंज हो जाना चाहिए। मीन्स कि जो भी करिकुलम है हमारा उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, रिजिड नहीं होना चाहिए वो। छात्रों के लिए अनुभवात्मक शिक्षा, एक्सपीरियंशियल लर्निंग फॉर स्टूडेंट्स, ये भी बिल्कुल सही है। हमें स्टूडेंट्स को ऐसा एजुकेशन देना चाहिए, ऐसा यूज़ करना चाहिए मेथड्स ताकि वो एक्सपीरियंस खुद एक्सपीरियंस करें, उसके बाद सीखें। इनोवेशन इन करिकुलम प्रोग्राम, ये भी बिल्कुल सही है। जो भी हमारे करिकुलम प्रोग्राम्स हो रहे हैं उसमें कुछ इनोवेशंस, कुछ इनोसेटिव इनिशिएटिव्स हमेशा होते रहना चाहिए, इनोवेटिव होते रहना चाहिए, बच्चे इनिशिएट कर पाए तो ऐसे इनोवेशंस वाले काम करते रहना चाहिए। रिजिड एग्जाम सेंटर, कभी भी मैंने बताया आज जो अभी पॉलिसीज चल रही हैं इसमें सब कुछ अकॉर्डिंग टू चाइल्ड होना चाहिए। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन अभी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, तो सब कुछ फ्लेक्सिबल होना चाहिए कि अगर बच्चे को किस प्रकार की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग हमें बच्चे को वो चीज़ें प्रोवाइड करवानी चाहिए। तो rigid exam centre teaching strategies नहीं होने चाहिए, तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। इसमें नहीं पूछा है कौन सा हेल्प नहीं करती है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। माय नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. In order to complete her syllabus, a teacher always expect answer from a preferred group of learners. The teacher action is. इसमें ये कहा गया है कि अगर एक टीचर है वो चैप्टर कंप्लीट करने के बाद कुछ गिने चुने बच्चों से, दो चार बच्चों से, कुछ ग्रुप से क्वेश्चंस पूछ पूछ लेती है, उसके बाद वो चैप्टर्स ख़त्म कर देती है। तो पाठ्यक्रम को जल्दी पूरा करने के लिए एक शिक्षिका हमेशा अपनी पसंद के कुछ बच्चों से उत्तर पूछ लेती है। उसे पाठ्यक्रम को जल्दी ख़त्म करना है, इस वजह से कुछ बच्चों से क्वेश्चंस पूछ लेती है और बाकी बच्चों को छोड़ देती है, बाकी बच्चों से वो क्वेश्चंस नहीं पूछती है। तो शिक्षिका द्वारा किया गया कार्य, हमें ये बताना है शिक्षिका द्वारा किया गया कार्य क्या है। पाठ्यक्रम पूरा करने हेतु न्यायोचित है, बिल्कुल गलत है। ये सिलेबस कंप्लीट करने का कोई तरीका नहीं हुआ कि आप दो चार बच्चों से क्वेश्चंस पूछ लिया, अगर दो चार बच्चों को समझ में आ गया तो आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया, सारे बच्चों को समझ में आ गया। ये सबसे गलत तरीका है। यह दर्शाता है कि शिक्षिका में अपनी कक्षा में श्रेष्ठ बच्चों को पहचानने का अच्छा कौशल है, ये भी बिल्कुल गलत है। कुछ टाइपिंग मिस्टेक्स हो गए। विद्यार्थियों को समान अवसर की उपलब्धता से वंचित करता है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। टीचर्स अगर कुछ बच्चों से ही, दो चार बच्चों से ही उसकी प्रॉब्लम्स पूछ लेगी या फिर क्वेश्चंस पूछ के आंसर ले लेगी तो बाकी बच्चों में जो भी बाकी बच्चे वंचित रह जाएंगे, तो उनको समझ में आया या नहीं आया ये टीचर्स को कैसे पता चलेगा। तो इसलिए हमें सारे बच्चों को समान रूप से देखना चाहिए क्लास में। अगर हम क्वेश्चंस पूछ रहे हैं तो सारे बच्चों से हमें पूछनी चाहिए। तो विद्यार्थियों को समान अवसर की उपलब्धता से वंचित करना, सारे ही बच्चों को समान अवसर मिलना चाहिए क्वेश्चंस के आंसर देने का, या फिर क्लास में कुछ भी हो रहा है तो उसके लिए समान अवसर दिए जाना चाहिए। तो इससे बच्चे वंचित रह जाएंगे। अगर ये ये शिक्षिका जो कर रही है उससे क्या हो रहा है, सारे ही बच्चे आ, सारे ही बच्चों को अवसर नहीं मिल पा रहा है, बच्चे वंचित रह जा रहे हैं, कुछ बच्चे वंचित रह जा रहे हैं। हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन सा गुण मौजूद होगा? हमें ये बताना है कि जो भी क्रिएटिव स्टूडेंट्स होते हैं उनमें से कौन कौन से गुण होते हैं उनमें होते हैं। डाइवर्जेंट थिंकिंग बिल्कुल सही है, जो भी क्रिएटिव होते हैं उनमें डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है। अगर एक प्रॉब्लम उनके पास आ रही है तो उसको सॉल्व करने के लिए उनके पास वो अलग अलग तरीके से सोचते हैं कि उसको सॉल्व कैसे किया जाए। सपोज अगर कोई एक रीजनिंग का क्वेश्चन ही है तो रीजनिंग्स में नंबर सीरीज हम ले लेते हैं, तो उसमें हम पहले प्लस करके देखते हैं, फिर माइनस करके देखते हैं, फिर मल्टीप्लाई करके देखते हैं, अलग अलग तरीके से हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ये एक क्रिएटिव बच्चों की पहचान होती है, उसके में ये गुण होता है। Convergent thinking, convergent thinking means एक प्रॉब्लम है तो उसका एक ही सॉल्यूशन हम बार बार वही सॉल्यूशन अप्लाई करेंगे, तो ऐसा गलत होता है, ये क्रिएटिव बच्चों की पहचान नहीं होती है। ये ऑप्शन गलत हो गया। एबिलिटी फॉर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, जो भी क्रिएटिव बच्चे होते हैं उनमें ये गुण भी होता है कि ज़रूरी नहीं है जो चीज़ हमारे सामने है बस हम उसी के बारे में सोच सके। जो चीज़ हमारे अमूर्त मीन्स कि अमूर्त थिंकिंग, अमूर्त चिंतन करने की योग्यता होती है, हम दूर तक सोच सकते हैं, कोई भी चीज़ जो हमारे सामने नहीं है उसके बारे में भी हम सोच सकते हैं। ये क्रिएटिव बच्चों की क्वालिटी होती है। Ability for generating novel products, नवीन आमुक उत्पाद की योग्यता। नॉवल मीन्स कि नए नए चीज़ें भी जनरेट करते हैं, वो नए नए थिंकिंग जनरेट करते हैं, तो ये भी सही होगा। तो हमारा option number one, three and four ये तीनों ही सही है। ये किसमें है? ऑप्शन नंबर सी में। तो हमारा राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दृष्टिबाधित वाले विद्यार्थी के लिए निम्न में से कौन सी सामग्री लाभदायक हो नहीं होगी? इसमें क्या पूछा है? नहीं होगी। मैंने हमेशा बोला है क्वेश्चन में ये नॉट हमें नहीं दिखता है। जब हम पेपर देने जाते हैं तो नॉट को हम नहीं देख पाते हैं, उस टाइम इतनी हमें नर्वसनेस होती है, नॉट नहीं दिख पाता है। तो इसलिए कभी भी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना चाहिए और नॉट वाले आंसर्स जो भी होते हैं उसको अच्छे से आंसर करना चाहिए। तो एक दृष्टिबाधित वाले विद्यार्थी के लिए निम्न में से कौन सी सामग्री लाभ, मीन्स हमें ये बताना है, इसमें कुछ सामग्री दी हुई है तो हमें ये बताना है अगर कोई दृष्टिबाधित है मीन्स की आंख में उसके प्रॉब्लम है तो उसके लिए कौन सी सामग्री इनमें से नहीं है। स्पर्शिक ग्लोब, जो भी दृष्टिबाधित लोग होते हैं उनके लिए स्पर्श करके मीन्स वो टच करके चीज़ों को पता लगा ले, वैसी हमें जो भी मटेरियल है वो प्रोवाइड करवानी चाहिए। ये तो बिल्कुल सही है।
Books with small prints, जब उसके आंखों में प्रॉब्लम है तो हम स्मॉल प्रिंट्स वाले बुक उसको क्यों उपलब्ध करवाएंगे? तो हमारे में क्या पूछा है, नहीं पूछा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। हम उसको ऐसी मटेरियल प्रोवाइड नहीं करेंगे। बुक्स विथ स्मॉल प्रिंट्स, छोटे अक्षरों वाली पुस्तकें, जब उसकी आंखों में प्रॉब्लम है तो हम उसे ऐसा मटेरियल प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो option number B is the right answer. Question number 16 है हमारा, निम्न में से कौन सी विचारधारा बच्चों के अधिगम में अवरोध है? हमें ये बताना है which of the following beliefs of teacher is detrimental to students learning. हमें इसमें अवरोधक बताना है कि कौन सा अवरोधक है। Error is a part of the process of learning, ये बिल्कुल सही है और ये आ, कोई अवरोध उत्पन्न करने वाली चीज़ नहीं है। अगर बच्चे एरर कर रहे हैं, बच्चे गलतियां कर रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी नेचुरल है। हर इंसान गलती कर सकता है, बच्चे भी गलती कर सकते हैं, ये कोई बहुत बड़ा अपराध नहीं होता है। बच्चे गलती कर रहे हैं तो ये बहुत ही नेचुरल चीज़ है। अधिगमकर्ताओं के लिए त्रुटियों, त्रुटि करना एक लज्जाजनक कार्य है। ये बच्चों में अवरोध उत्पन्न कर सकता है। बच्चों में जो लर्निंग बच्चा सीख रहा है उसमें वो प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। अगर हम उससे ये कह दें कि तुम गलती कर रहे हो, ये बहुत ही लज्जाजनक, मीन्स कि ये तुम्हारे लिए बहुत ही शर्म की बात है, ये कोई शर्म की बात नहीं है। इससे ही बच्चे के लर्निंग में प्रॉब्लम्स आती है। हम बच्चे को, अगर बच्चा कोई गलती कर रहा है तो हमें उसे डांटना नहीं चाहिए, हमें उसे बताना चाहिए ठीक है गलती करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सबसे गलतियाँ होती हैं। तो हमारा बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, वह विकल्प चुनिए जो उन संदर्भ का सही चुनाव करता है जिन्हें बच्चे के लिए अधिगम हो पाता है। हमें ये बताना है कि बच्चा कहाँ कहाँ अधिगम कर सकता है, मीन्स की लर्निंग कहाँ कहाँ होती है। तो हम कोई भी काम करते हैं, हम कुछ भी करते हैं, हम कहीं घूमने भी जाते हैं तो उसमें भी कुछ ना कुछ लर्निंग होती है हमारी। हम कोई मॉन्यूमेंट्स देखने जाते हैं तो उससे भी हम कुछ सीखते ही हैं। तो games and play, home, classroom, हमें ये बताना है कि किस किस जगह बच्चा लर्निंग कर सकता है। तो इन तीनों ही जगह बच्चा लर्निंग करता है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट होगा। हम खेलने कुछ जाते हैं तो वहाँ भी बच्चों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो उससे भी हम कुछ सोसाइटी से, प्लेग्राउंड में खेलने जाते हैं, उससे कुछ ना कुछ सीखते ही हैं। होम्स में, घर पे जब हम होते हैं तो भी हम अपने पेरेंट्स से, हमारे आसपास जो हमारे भाई बहन हैं उनसे भी कुछ ना कुछ सीखते हैं। और क्लासरूम में तो बच्चा सीखने के लिए ही आता है, पढ़ने के लिए ही आता है, तो वहाँ तो बच्चा सीखता ही है। ये तीनों ही जगह बच्चा लर्निंग करता है। मेरा क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्न में से कौन सा नियम यह सुझाव देता है कि शरीर के विभिन्न अंग विकास के विभिन्न चरणों में भिन्न भिन्न दरों से विकसित होते हैं? Which of the following principle suggest that different body parts develop at different rate at various stage of development? हमें ये बताना है कि डेवलपमेंट अलग अलग स्टेज में अलग अलग रेट से डेवलपमेंट होता है। इसमें ये बताना है कि डेवलपमेंट को लेके कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो डेवलपमेंट इज़ यूनिडायमेंशनल, विकास एक आयामी होता है, नहीं, डेवलपमेंट यूनिडायमेंशनल कभी नहीं होता है, ना ही यूनिडायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन में डेवलपमेंट होता जाए ये नहीं होता है। हमारे अगर हाथ बढ़ रहा है तो हाथ ही बढ़ता जाएगा, ऐसा थोड़ी ना है, सारी बॉडी पार्ट्स में सिमिलर डेवलपमेंट होता है, एक समान होता है। डेवलपमेंट इज डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस, नहीं, डेवलपमेंट एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, सतत विकास कहते हैं, सतत विकास होता है। Direction of development is proximodistal and cephalocaudal. मैंने इससे पहले भी ये क्वेश्चन आया था, proximodistal and cephalocaudal. Proximodistal means development की दिशा बताई गई है, किस दिशा में होता है। तो प्रॉक्सिमोडिस्टल मीन्स अंदर से बाहर की ओर, मीन्स कि from middle to extremities development होता है, दिशा बताई गई है इसमें। और सेफेलोकॉडल मीन्स सिर से, फ्रॉम हेड टू टो, सिर से पैर तक डेवलपमेंट होता है। तो इसमें यही पूछा है कि जो भी बॉडी पार्ट्स डेवलप होते हैं वो अलग अलग रेट में होते हैं, तो किस रेट में होते हैं। प्रॉक्सिमोडिस्टल डेवलपमेंट की दो दिशा होती हैं, किस दिशा में डेवलपमेंट होता है, तो सेफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमोडिस्टल। मैं राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गणित में समस्या समाधान की रणनीति नहीं है। इसमें से ये पूछा है कि मैथ्स में, मैथ्स सब्जेक्ट में कौन सा हम इसमें से नहीं अपनाते हैं। तो सॉल्विंग बैकवर्ड्स, बैकवर्ड सॉल्व करते हैं हम मैथ्स में। चित्रात्मक निरूपण में इसके ग्राफिक्स भी रिप्रेजेंट करते हैं, ग्राफ्स पे भी हम मैथ सॉल्व करते हैं। रोट मेमोराइजेशन, ये इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है। नहीं पूछा है तो हम मैथ्स को कभी भी रट कर याद नहीं करते हैं, हम मैथ्स को समझ के याद करते हैं, तो रोट मेमोराइजेशन गलत होगा। ट्रायल एंड एरर, हम ट्रायल गलतियां करते हैं उसी से सीखते हैं। मैथ्स ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना पड़ता है, क्यों? क्योंकि बार बार हमसे गलतियां होती हैं और उस गलतियों से हम बार बार सीखते हैं, तो ट्रायल एंड एरर बिल्कुल सही है। मीन्स कि इसका नहीं पूछा है कि कौन सा मैथ्स में हम यूज़ नहीं करते हैं, तो रोट मेमोराइजेशन हम मैथ्स में यूज़ नहीं करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेव वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत आधारित है। संज्ञानात्मक लेव वाइगोत्स्की मैंने पहले ही बताया कि उन्होंने क्या भाषाई विकास पे ज़्यादा जोर दिया है, भाषाई विकास मीन्स कि इंटरेक्शंस पे, और उनका जो स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है वो है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, मीन्स कि उन्होंने इस पे काम किया है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। तो इसका आ, सामाजिक संरचना, जो भी सामाजिक संरचना है इनका, इन्होंने उस पर काम किया है। जो ये बिहेवियरिज्म है, व्यवहारवाद, व्यवहारवाद के पिता हम कहते हैं father of behaviourism J B Watson को।
वैसे ही जो साइको एनालिसिस है इसके फादर हैं सिगमंड फ्रॉइड। सिगमंड फ्रॉइड ने लेवल्स ऑफ माइंड्स भी बताए हैं। माइंड्स को इन्होंने आइसबर्ग कहा है, सब कॉन्शियस, कॉन्शियस, प्री कॉन्शियस, इन सब के बारे में भी इन्होंने बताया है। और इन्होंने इद, ईगो और सुपर ईगो का भी कॉन्सेप्ट दिया है सिगमंड फ्रॉइड ने। ये सब हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जैसे जैसे क्वेश्चंस आते जाएंगे वैसे वैसे हम इन लोगों के बारे में पढ़ते जाएंगे। तो लेव वाइगोत्स्की ने क्या किया है, सामाजिक संरचना का थ्योरी दिया है। ये किससे संबंधित है, सामाजिक संरचना। तो हमारा आज का सेशन यहीं ख़त्म होता है। मिलेंगे फिर अगले सेशन में कुछ और भी बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। Thank you for watching.